Hello everyone, welcome to you all. आज इस वीडियो में हम class 12th Flamingo बुक से chapter number 2 lost Spring stories of stolen childhood के बारे में बात करेंगे। तो बेसिकली ये जो चैप्टर है इसमें हमें दो स्टोरीज़ देखने को मिलती हैं। पहली स्टोरी है साहिब की और दूसरी स्टोरी है मुकेश की। अब ये दोनों स्टोरी बेस्ड हैं दो छोटे लड़कों के ऊपर जो कि बहुत ही पुअर बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, तो जिसकी वजह से उनको एजुकेशन की अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पाई। अब ऐसे बहुत सारे बच्चे हमारी सोसाइटी में होते हैं जिनको हम देखते हैं कि जो पढ़ना चाहते हैं लेकिन, लेकिन उनके पास में पैसे ना होने की वजह से वो स्कूल नहीं जा पाते। तो ऐसे ही ये दो बच्चों की स्टोरी हमें इसमें देखने को मिलती है, जहाँ पर राइटर अपने पर्सनल एक्सपीरियंस को शेयर करती हैं जो कि उनकी लाइफ में घटे थे। इसमें वो हमें बताती हैं कि कैसे जो पुअर बैकग्राउंड के बच्चे होते हैं उनको उनकी फ्रीडम बहुत जल्दी उनसे छिन जाती है, गरीबी की वजह से और कुछ कस्टम ट्रेडिशन की वजह से। तो यही दो स्टोरीज़ के थ्रू हम इस चैप्टर को पढ़ने वाले हैं, जिसमें हम इस पूरे चैप्टर को लाइन बाय लाइन समझेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं अपने डिस्कशन को। तो स्टोरी पर जाने से पहले हम थोड़ी सी बात करेंगे ऑथर के बारे में। इस स्टोरी की जो राइटर हैं, इस स्टोरी की जो ऑथर हैं, उनका नाम है Anees Jung. And she was born in 1964 in Rourkela and spend her childhood in Hyderabad. इनका जन्म 1964 में हुआ राउरकेला के अंदर और इन्होंने अपना बचपन हैदराबाद के अंदर ही बिताया। She received her education in Hyderabad and in the United States of America. इनकी जो एजुकेशन हुई वो यूएसए में और हैदराबाद में ही हुई। हर पेरेंट्स वर बोथ राइटर। अब इनका राइटिंग बैकग्राउंड रहा जहां पर इनके पेरेंट्स वो दोनों ही राइटर थे और ये भी आगे चल के राइटर ही बनी। Anees Jung began her career as a writer in India. Anees Jung ने अपना करियर इंडिया से ही एज अ राइटर शुरू किया। She has been an editor and columnist for major newspaper in India and abroad. India और अब्रॉड में न्यूज़पेपर्स के लिए इन्होंने काफ़ी सारे एडिटोरियल्स और कॉलम भी लिखे। And has authored several books. और इन एडिटोरियल और इन कॉलम के साथ में इन्होंने काफ़ी सारी किताबें भी लिखी। The following is an excerpt from her book title lost Spring stories of stolen childhood. अभी ये जो चैप्टर हम पढ़ रहे हैं ये इन्हीं की लिखी हुई एक किताब जिसका नाम है lost Spring stories of stolen childhood, उससे लिया गया है। Here she analyzes the grinding poverty and tradition which condemns these children to a life of exploitation. इस स्टोरी के थ्रू ऑथर हमें ये बताती है कि कैसे जो पुअर क्लास में गरीब बच्चे होते हैं उनका बचपन बर्बाद हो जाता है और पैसे ना होने की वजह से और एक्सट्रीम पॉवर्टी की वजह से उनको काफ़ी सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। यही सब कुछ ऑथर हमारे साथ में इस स्टोरी के थ्रू उनके एक्सपीरियंस शेयर कर रही हैं। तो चलिए अब हम सीधे चलेंगे स्टोरी की तरफ।
जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसमें दो स्टोरीज़ हैं। पहली स्टोरी है साहिब की, दूसरी स्टोरी है मुकेश की। तो हम पहले साहिब की स्टोरी को रीड करेंगे। तो अब इसकी स्टार्टिंग होती है, जैसे कि आप देख सकते हो ब्लू टेक्स्ट में लिखा हुआ है sometime I find a rupees in the garbage. अब यहाँ जैसे कि हम देख सकते हैं कि इधर आई का यूज़ हुआ है, तो यहाँ पर आई का यूज़ साहिब के लिए किया गया है। और वहीं थोड़ा सा हम आगे आएँ तो यहाँ पर भी आई का यूज़ किया गया है, ये खुद ऑथर ने अपने लिए इसका यूज़ किया है। तो क्या मतलब है इसका, sometime I find rupees in the garbage, कभी कभार मुझे कचरे के ढेर में एक रुपया मिल जाता है। अब ये स्टेटमेंट है, ये किसका स्टेटमेंट है, साहिब का स्टेटमेंट है। तो अब इन रिटर्न जो हमारी ऑथर हैं वो उससे पूछती हैं कि why do you do this, तुम ऐसा क्यों करते हो, ये कचरे बीनने का जो काम है तुम क्यों करते हो। अब उन्होंने ऐसा साहिब से क्यों पूछा, because I encounter every morning. अब वो आगे ये बताती हैं, whom I encounter every morning scouring for gold in the garbage dump of my neighborhood. यहाँ पर कुछ वर्ड्स का यूज़ हम देख सकते हैं। स्काउंडरिंग, स्काउंडरिंग का मतलब होता है किसी चीज़ की खोज में इधर उधर भटकना, और इधर गोल्ड का मीनिंग है कुछ भी वैल्यूएबल, वो पैसे हो सकते हैं। अब क्योंकि साहिब एक छोटा सा लड़का है तो इसी वजह से अगर उसे कोई भी टॉय गार्बेज में मिलता है, कचरे के ढेर में मिलता है, तो वो भी उसके लिए गोल्ड के समान ही है। मतलब साहिब के अकॉर्डिंग कुछ भी जो कि वैल्यूएबल है उसको वो गोल्ड कंसीडर करता है, ठीक है। और यहाँ पर हमें एक और वर्ड देखने को मिलता है गार्बेज डंप। गार्बेज डंप का मतलब होता है कचरे का ढेर, और नेबरहुड, नेबरहुड का मतलब होता है पड़ोस, आसपास में। तो इसका ओवरऑल मीनिंग है, साहिब ने राइटर से कहा कि कभी कभार मुझे कचरे के ढेर में एक रुपया मिल जाता है। अब ऐसा उसने इसलिए कहा क्योंकि जब ऑथर ने उससे ये पूछा कि तुम ऐसा क्यों करते हो, और ये जो साहिब है उन्हीं के घर के पास में ही जो कचरे का ढेर था वहाँ पर सुबह सुबह कचरा बीनने के लिए और कुछ वैल्यूएबल चीज़ें इकट्ठी करने के लिए वहाँ से उठाने के लिए वहाँ पर आता था, तब उन्होंने साहिब से ये सब कुछ पूछा। आगे चलते हैं। Sahib left his home long ago. अब यहाँ पर साहिब का थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन दिया गया है जिससे हमें उसके बारे में पता लगेगा कि साहिब एक्चुअल में कौन है और वो कहाँ से आया है। Sahib left his home long ago. Sahib ने अपना घर लंबे समय पहले छोड़ दिया था। Sad amidst the green field of Dhaka. उसका जो घर था वो ढाका जो कि बांग्लादेश में है, बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका, राइट। तो उसका घर वहाँ पर था और उसका जहाँ घर था वहाँ पर काफ़ी सारे खेत थे, ग्रीन फील्ड्स थी जहाँ पर वो रहा करता था। His home is not even a distant memory. अब काफ़ी लंबा समय हो गया जब वो ढाका से इंडिया आया था अपने पूरे परिवार के साथ में, तो अब ये काफ़ी दूर की मेमोरी उसके लिए हो गई, उसे ज़्यादा अच्छे से याद नहीं। तो जो उसकी माँ बताती हैं वही वो इनको शेयर कर रहा है। अब क्या बोलता है वो, there were many storm that swept away the fields and home.
His mother tells him. अब साहिब ऑथर को बताता है कि साहिब की मदर ने उसे बताया कि जहाँ पर ढाका में वो रहते थे उनके वहाँ पर बहुत अच्छे घर थे और काफ़ी सारे उनके खेत थे जहाँ पर खाने पीने की कोई कमी नहीं थी। लेकिन फिर क्या होता है कि स्टॉर्म, तूफ़ान की वजह से और नेचुरल डिज़ास्टर की वजह से वहाँ पर सब कुछ तबाह हो जाता है, वहाँ सब कुछ ख़त्म हो जाता है, जिसकी वजह से उनको वो ढाका छोड़कर इंडिया आना पड़ा और उनका घर मकान सब कुछ वहीं रह गया। तो ये सब कुछ साहेब की मदर ने उसे बताया और वही चीज़ साहेब ऑथर को बता रहा है यहाँ पर। दैट्स वाई दे लेफ्ट, और इसी वजह से उन्होंने वो घर छोड़ दिया। Looking for gold in the big city where he now lives. अब लुकिंग फॉर गोल्ड यहाँ पर इसका सेंस है कि कुछ भी खाने पीने की चीज़ें उन्हें मिल जाएंगी या फिर उन्हें काम मिल जाएगा, तो लुकिंग फॉर गोल्ड का मतलब यहाँ पर यही है। तो साहिब और उसकी पूरी फैमिली वो अपनी जगह ढाका को छोड़कर इंडिया आ गए। अब किस चीज़ की खोज में आए थे वो यहाँ पर? वो आए थे काम की खोज में, ताकि उन्हें काम मिल सके जिससे उनके पास में पैसे आएँ और उन पैसे से वो अपना दो वक्त का खाना खा पाएँ। तो अब ये था साहिब का बैकग्राउंड। अब हम आगे चलेंगे और देखेंगे इस स्टोरी को कंटिन्यू होते हुए। तो I have nothing else to do, he mutters looking away. अब क्योंकि, अ, जो ऑथर थी उन्होंने साहिब से पूछा था कि तुम ये कचरा क्यों उठाते हो, तो साहिब ने धीरे धीरे बड़बड़ाते हुए, अब जैसे कि हम यहाँ पर देख सकते हैं मटर्स, मटर्स का मतलब होता है बड़बड़ाना, धीरे धीरे, मतलब उसकी आवाज़ धीमे धीमे से साउंड में ऑथर तक पहुँच रही थी, लेकिन उन्हें साफ सुनाई नहीं दे रहा था। तो अब साहेब ने धीरे धीरे बड़बड़ाते हुए और कहीं दूर नज़रें चुराकर देखते हुए ऑथर को बताया कि उसके पास में करने के लिए कुछ नहीं है, इसीलिए वो कचरा बीनता है। Go to school, I say glibly, realizing immediately how hollow the advice must sound. तो बिना सोचे समझे जो ऑथर हैं वो साहिब से कह देती हैं कि तुम एक काम करो, तुम स्कूल जाओ, राइट, तुम बहुत छोटे हो तो तुम्हें पढ़ना चाहिए। अब ये एडवाइस बिना मांगे उन्होंने साहिब को दे तो दी, लेकिन वो ये जानती हैं कि ये साहिब को एडवाइस जो वो दे रही हैं ये काफ़ी काफ़ी खोखली एडवाइस है, और वो भी जानती हैं कि साहिब के पास में इतने पैसे नहीं हैं कि वो स्कूल में पढ़ पाए। अगर उसके पास में इतना पैसा होता कि वो स्कूल में जा पाता तो शायद वो ये रैक पिकिंग मतलब कचरा बीनने का काम नहीं करता। तो उनकी ये एडवाइस, उन्हें पता था कि ये खोखली एडवाइस है, इसका कोई ज़्यादा सेंस नहीं है। There is no school in my neighbourhood, when they built one I will go. तो इस पर साहिब ने ऑथर से कहा कि मेरे आस पड़ोस में कोई भी स्कूल नहीं है, अगर किसी दिन होगा तो मैं ज़रूर जाऊंगा।
If I start a school will you come, I ask half jokingly. तो अब उन्होंने मजाक में साहिब से पूछा, अगर मैं स्कूल स्टार्ट करूं तो क्या तुम आओगे? Yes, he says smiling broadly. अब बहुत ही एक बड़ी स्माइल के साथ में साहिब ने ऑथर से कहा कि हाँ, अगर तुम स्कूल स्टार्ट करोगी तो मैं डेफिनेटली आऊँगा। A few days later I see him running up to me, is your school ready? कुछ दिनों बाद वो देखती हैं कि साहिब उनकी ओर भागते हुए आ रहा है और उसने उनसे पूछा, क्या तुम्हारा स्कूल तैयार हो गया? अब ये सुनकर उनको काफ़ी बुरा लगा क्योंकि उन्होंने तो मजाक में साहिब से ये कहा था, लेकिन साहिब ने उनकी बात को बहुत ज़्यादा सीरियसली ले लिया और उसे ऐसा लगता था कि मतलब ऑथर जो हैं वो अपना स्कूल ओपन करेंगी तो वो पढ़ना चाहेगा और वास्तव में उसकी स्कूल जाने की इच्छा है, वो पढ़ना चाहता है, इसीलिए उसने उससे पूछा। अब लेकिन उनको ये पता था कि उनकी जो एडवाइस उन्होंने उससे कहा था कि वो स्कूल ओपन करेंगी, ऐसा कुछ भी नहीं था, तो उनको काफ़ी पछतावा हो रहा था कि ऐसा वादा उन्होंने उसके साथ में क्यों किया। तो फिर उन्होंने इस बात से पीछा छुड़ाने के लिए साहिब से बोला, it takes longer to build a school I say. तो ऑथर ने उसे कहा कि स्कूल इतनी जल्दी ओपन नहीं होता, इसमें टाइम लगता है। Embarrassed at having made a promise that was not meant, और उन्हें काफ़ी शर्मिंदगी महसूस हो रही थी। एम्बेरसमेंट का मतलब होता है शर्मिंदा होना। तो इस बात पर वो काफ़ी शर्मिंदा थी कि उन्होंने साहिब से ऐसा प्रॉमिस किया था कि जिसे वो पूरा नहीं कर पाती। But promises like mine abound in every corner of his bleak world. लेकिन उनका ये भी मानना था कि बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्होंने साहिब से काफ़ी सारे प्रोमिसेस किए होंगे, लेकिन शायद वो प्रॉमिस पूरे नहीं हुए होंगे, तो उनका भी प्रॉमिस उसी की तरह है जो पूरा नहीं हो पाएगा। तो साहिब की लाइफ में प्रॉमिसेस और उसका पूरा ना होना ये काफ़ी कॉमन सी चीज़ है, ये उन्होंने सोचा। After months of knowing him I asked him his name. अब काफ़ी महीने हो गए थे, काफ़ी दिनों से वो साहिब को जानती थी, तो एक दिन उन्होंने साहिब से पूछ ही लिया कि तुम्हारा नाम क्या है। तो साहिब बोला, साहिब आलम, ही अनाउंसेस। तो उसने कहा कि मेरा नाम साहिब आलम है। He does not know what it means, उसे नहीं पता कि उसके नाम का मतलब क्या है। If he knew its meaning, lord of the universe, he would have a hard time believing it. तो वो ये सोचती हैं कि अगर साहिब को कोई उसके नाम का मीनिंग समझा दे कि उसके नाम का meaning lord of the universe है, मतलब पूरे ब्रह्मांड का देवता, तो शायद हो सकता है कि उसे बिलीव ही ना हो कि उसके नाम का मीनिंग इतना बड़ा है। तो unaware of what his name represent he roams represents he roam the street with his friend. उसके नाम के मीनिंग से बेखबर, बिना अपने नाम का मीनिंग जाने, वो तो केवल अपने दोस्तों के साथ में सड़कों की खाक छानता रहता है, मतलब वो सड़कों पर ही इधर उधर घूमता रहता है।
An army of barefoot boy boys who appear like the morning birds and disappeared at noon. अब यहाँ पर साहिब के दोस्तों का डिस्क्रिप्शन ऑथर हमें देती हैं, वो बताती हैं कि साहिब बहुत सारे ऐसे बच्चों के साथ में सड़कों पर घूमते हुए कचरा बीनता रहता है और वो सारे के सारे बच्चे जो कि खाली पाँव होते हैं, उनके पाँव में कोई भी फुटवेयर, कोई भी स्लीपर्स कुछ नहीं होता। वो बिना किसी फुटवेयर्स के, बिना किसी जूते चप्पलों के सड़कों पर घूमते रहते हैं, जो कि सुबह सुबह आते हैं और सुबह सुबह ही कोई भी उन्हें देख सकता है, लेकिन दोपहर तक वो सारे के सारे गायब हो जाते हैं। Over the month I have come to recognise each of them. और कुछ महीनों में ही जो ऑथर हैं वो सबको पहचानने भी लगी, क्योंकि वो उनको डेली देखती थी, तो इस वजह से वो सारे के सारे बच्चों को बाय फेस पहचानने लगी। तो फिर एक दिन उन्होंने सभी बच्चों से बात की। अब क्या पूछा उन्होंने उनसे? Why aren't you wearing chappals. अब यहाँ पर हम देख सकते हैं आंट का यूज़ हुआ है, तो आंट का यूज़ यहाँ पर किया गया है आर नॉट के शॉर्ट फॉर्म के रूप में। तो why are not you wearing chappals, I asked one. तो उन्होंने साहिब के एक फ्रेंड से पूछा कि तुम चप्पल क्यों नहीं पहने हुए हो? My mother did not bring them down from the shelves, he answer simply. तो फिर वो लड़के ने ऑथर से कहा कि मेरी मम्मी ने मुझे चप्पल दी ही नहीं, क्योंकि जहाँ पर चप्पल रखी थी एक अलमारी थी, उसके ऊपर चप्पल रखी हुई थी, तो मेरी मम्मी ने मुझे वो चप्पल नहीं दी, इसलिए मैंने चप्पल नहीं पहनी। सिंपल सा आंसर था उसका। Even if she did he will throw them off, adds another who is wearing shoes that do not match. तो अब यहाँ पर एक दूसरा बच्चा बीच में इंटरप्ट करते हुए कहता है कि अगर मेरी मम्मी मुझे चप्पल देती भी तब भी मैं नहीं पहनता। अब वो उसने ऐसा क्यों कहा? क्योंकि उसके दोनों पाँव में जूते हैं, लेकिन उन जूतों की खासियत ये है कि दोनों जूते अलग-अलग हैं और एक दूसरे से मैच नहीं करते। When I comment on it he shuffles his feet and says nothing. अब जैसे ही ऑथर की नज़र उस लड़के के जूतों पर पड़ी जो कि, जो कि अलग-अलग थे, एक जैसे नहीं थे, तो उन्होंने उसके जूतों के ऊपर कमेंट किया और धीरे-धीरे वो जो लड़का था शर्म की वजह से अपने जूतों को पीछे छुपाने लगा अपने पैरों के। I want shoes, says a third boy who has never owned a pair all his life. अब यहाँ पर एक और बच्चा, उसने बोला कि मुझे तो जूते पहनने का बहुत शौक़ है, मुझे जूते चाहिए, क्योंकि उसने बताया कि मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में कभी भी जूते नहीं पहने। ये जो तीसरा बच्चा था उसने बीच में इंटरप्ट करते हुए कहा कि कभी उसके पास में जूते नहीं रहे और उसने आज तक जूते नहीं पहने, अगर मेरे को मिल जाएंगे कैसे भी हों तो मैं वो जूते पहनना चाहूँगा। तो travelling across the country I have seen children walking barefoot in cities on village road.
तो अब यहाँ पर ऑथर हमें बताती हैं कि उन्होंने अपने, अपनी लाइफ में काफ़ी सारे ऐसे बच्चों को सड़कों पर घूमते हुए देखा है, गाँव में और शहरों के अंदर भी, जो कि सड़कों पर घूमते हैं जिनके पाँव में कोई भी चप्पल या फिर जूते नहीं होते। It is not lack of money but a tradition to stay barefoot. अब यहाँ पर वो कहती हैं कि ये हमेशा पैसों की वजह से नहीं होता कि उनके पास में पैसे नहीं हैं जिस वजह से वो चप्पल नहीं पहनते, लेकिन इसमें एक आर्गुमेंट ये भी है कि बिना फुटवेयर्स के रहना ये एक ट्रेडिशन भी है। It is one explanation, ये एक एक्सप्लेनेशन है कि कुछ लोग जूते चप्पल इस वजह से नहीं पहनते क्योंकि ये उनका ट्रेडिशन है, ये उनका रिवाज है, और ज़रूरी नहीं कि हर बार पैसे की कमी की वजह से ही ऐसा हो। I wonder if this is only an excuse to explain away a perpetual state of poverty. अब यहाँ पर ऑथर का मानना ये है कि ठीक है, जूते चप्पल ना पहनना एक ट्रेडिशन भी हो सकता है, लेकिन बहुत सारे लोग जूते चप्पल केवल इस वजह से नहीं पहनते क्योंकि इतनी उनकी हैसियत नहीं है और ना ही इतना पैसा उनके पास में है कि वो जूते चप्पल उनके लिए ख़रीद पाएँ। The fact of the matter is this. तो आगे वो हमें बताती हैं, I remember a story a man from Udupi once told me. एक आदमी था जो कि उडुपी से था, उसने एक स्टोरी ऑथर को सुनाई। अब वो क्या थी story? As a young boy he would go to school past an old temple. तो वो जो आदमी था जो उडुपी से था, अपनी स्टोरी सुनाते हुए बोलता है कि जब वो छोटा था तो वो स्कूल जाता था। जब वो स्कूल जा रहा होता था तो बीच में एक टेंपल पड़ता था रास्ते में ही, और वो टेंपल काफ़ी पुराना था। Where his father was a priest, और, और उस लड़के के जो फादर थे वो उसी मंदिर में प्रीस्ट थे। तो he would stop briefly at the temple and pray for a pair of shoes. अब यहाँ पर ब्रीफली का मतलब है, जैसे कि हम यहाँ देख सकते हैं, ब्रीफली का मतलब होता है थोड़ी देर के लिए। तो वो थोड़ी देर के लिए उस मंदिर के सामने रुकता था और भगवान से प्रे करता था कि हे भगवान, कुछ ऐसा चमत्कार हो जाए जिससे उसके पास में भी जूते आ पाएँ और जिससे वो भी जूते पहन पाए। तो thirty years later I visited his town and the temple. अब तीस साल बाद ऑथर को उस जगह पर घूमने का मौका मिला। उन्होंने जब वो विज़िट किया उस टाउन को जिसके बारे में उस बच्चे की स्टोरी उन्होंने सुनी थी, और वो उसी टेंपल को विज़िट करने के लिए गई जहाँ पर बच्चा सामने मंदिर के सामने खड़ा होकर भगवान से प्रे करता था चप्पलों के लिए। Which was now drawn in an air of desolation. अब उस समय पर उस जगह की स्थिति कोई बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं थी, लेकिन काफ़ी सालों बाद जब वो वहाँ पर गई थी तो उस जगह पर जो पहले निराशा थी, हताशा थी, वहाँ पर लोगों के पास में इतने पैसे नहीं थे, अब ऐसा कुछ भी वहाँ पर नहीं उनको दिखा।
अब काफ़ी कुछ उस जगह पर इम्प्रूव्ड हो गया था, टाइम के साथ साथ में वो जगह भी चेंज हो गई थी और लोगों का इकोनॉमिक स्टेटस भी उधर चेंज हो गया था। तो जब वो वहाँ पर पहुँचती हैं तो वो क्या देखती हैं, in the backyard where lived a new priest. मंदिर के पीछे जो बैकयार्ड था वहाँ पर एक नया प्रीस्ट अब आ गया था। There were red and white plastic chairs. उन्होंने क्या देखा कि जो प्रीस्ट का घर था पीछे जो बैकयार्ड था वहाँ पर रेड और वाइट कलर की प्लास्टिक की चेयर लगी हुई थी। A young boy dressed in a grey uniform wearing socks and shoes arrived panting and threw his school bag on a folding bed. और फिर उन्होंने देखा कि एक छोटा सा स्कूल का बच्चा भागते हुए वहाँ पर आता है जिसने ग्रे कलर की यूनिफॉर्म पहनी हुई है और मज़े की बात यह है कि उस बच्चे ने जूते भी पहने हुए हैं और जूतों के साथ साथ में वो सॉक्स भी पहने हुए हैं। तो वो वहाँ पर आता है, अपने बैग को उतारता है और उस फोल्डिंग बेड पर फेंक देता है। तो looking at the boy I remembered the prayer another boy had made to the goddess when he had finally got a pair of shoes. तो अब ये देखकर उनके दिमाग में सीधा वही बच्चे की स्टोरी आती है जो उन्होंने तीस साल पहले सुनी थी, जहाँ पर वही बच्चा जो कि भगवान से जूतों के लिए प्रे करता था। तो फिर उनको ये रियलाइज़ हुआ कि जो प्रेयर वो बच्चे की थी, जो वो भगवान से करता था, वो अब वो उसकी प्रेयर पूरी हो गई और अब तीस साल बाद ये जो बच्चा है उसके पाँव में फाइनली अब जूते आ गए। उसकी जो प्रेयर थी वो भगवान ने सुन ली है। Let me never lose them, the goddess had granted his prayer. तो मतलब वही है, उनको ये रियलाइज़ हुआ कि जो बच्चे ने तीस साल पहले जो प्रेयर्स की थी अब वो प्रेयर्स पूरी हो गई, भगवान ने उसे जूते दे दिए। Young boys like the son of the priest now wore shoes, but many other like the rag pickers in my neighborhood remain shoeless. तो अब यहाँ पर हमें कुछ वर्ड्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि हम देख सकते हैं रैग पिकर्स। रैग पिकर्स का मतलब होता है ऐसे लोग जो कि कचरा बीनने का काम करते हैं, उनको हम रैग पिकर्स बोलते हैं। तो अब वो ये बोलती हैं कि इतने सालों बाद अब जो प्रीस्ट का बच्चा है जिसके पाँव में पहले शूज़ नहीं हुआ करते थे, अब, अब, अब उसके पाँव में भी जूते हैं, लेकिन अभी भी जब वो अपने आसपास में, अपने घर के आसपास में इन बच्चों को घूमते हुए देखती हैं जो कि कचरा बीनते हैं, उनके पाँव में अभी भी जूते नहीं आ पाए। तो कितना डिफ्रेंशिएशन है पहले के समय से अब तक के समय में कि कुछ लोगों की स्थिति बदली है, लेकिन कुछ लोगों की स्थिति अभी जैसी पहले थी वैसी आज भी है, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं आए हैं। अब आगे ऑथर अपना एक पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करती हैं, जहाँ पर उन्होंने रैग पिकर्स की, जो कचरा बीनने वाले लोग होते हैं, उनकी पूरी बस्ती को विजिट किया। तो अब वो आगे कहती हैं, my acquaintances with the barefoot rag pickers leads me to Seemapuri, a place on the periphery of Delhi yet miles away from it.
अब इधर हमें कुछ वर्ड्स देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि पहला वर्ड हम देख सकते हैं एक्विंटेंसेस। एक्विंटेंस का मतलब होता है परिचित, जान पहचान का, जान पहचान के लोग। बेयरफिट का मतलब होता है बिना किसी फुटवेयर के या फिर बिना कोई भी फुटवेयर पहने हुए, जूते चप्पल पहने हुए, जो रैक पिकर्स होते हैं, ठीक है, वो बिना किसी फुटवेयर्स के ही घूमते हैं। तो अब इसका ओवरऑल मीनिंग है, उनको जान पहचान की वजह से एक रैक पिकर्स सीमापुरी नाम की जगह पर ले गया, जहाँ पर ये सारे रैक पिकर्स रहते हैं। अब जो सीमापुरी है वो दिल्ली के पास में एक जगह है, वहाँ पर एक छोटा सा एक इलाका है जहाँ पर जो भी कचरा पूरे शहर से इकट्ठा होता है उसको डंप किया जाता है। अब इधर जैसे कि हम एक फ्रेज़ देख सकते हैं, Seemapuri it's on the periphery of Delhi yet miles away from it. अब इसका मतलब क्या है कि सीमापुरी दिल्ली के पास में ही है लेकिन फिर भी वो दिल्ली से दूर है। अब इसका मीनिंग ये है कि सीमापुरी एक्चुअल में अगर हम देखें फिज़िकली तो ऐसा एरिया है जो कि दिल्ली के पास में है, दिल्ली का सारा कचरा वहाँ पर डंप किया जाता है, लेकिन ये प्लेस स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग के हिसाब से काफ़ी कोसों दूर है, क्योंकि जो लोग सीमापुरी में रहते हैं उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बहुत ही ज़्यादा पेनफुल है। सारे के सारे रैक पिकर्स हमें वहाँ पर देखने को मिलते हैं और दूसरी तरफ हमें दिल्ली की एक ब्यूटीफुल साइट देखने को मिलती है जहाँ पर लोगों के पास में अच्छी जॉब है, अच्छा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है, उनके पास में खाने के लिए खाना है, लेकिन ऐसा कुछ हमें सीमापुरी से, सीमापुरी के इलाके में देखने को नहीं मिलता। तो फिज़िकली देखा जाए, जोग्राफिकली देखा जाए तो सीमापुरी है दिल्ली के पास ही, लेकिन स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में ज़मीन और आसमान का अंतर है। जो लोग दिल्ली में रहते हैं और जो लोग सीमापुरी में रहते हैं उनके बीच में काफ़ी ज़्यादा एक बड़ा डिफरेंस है। आगे देखते हैं, Those who live here are squatters who came from Bangladesh back in 1971. अब जैसे कि हम जानते हैं कि 1971 में इंडिया पाकिस्तान की वॉर हुई थी और जिसकी वजह से पाकिस्तान से बांग्लादेश को तोड़कर अलग बसाया गया था। तो अब वहाँ से बहुत सारे बांग्लादेश में रहने वाले लोग माइग्रेट होकर इंडिया आ गए थे और जितने भी लोग वहाँ से आए थे उसमें से मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल जो कि दिल्ली में आए थे वो आज हमें सीमापुरी के एरिया में देखने को मिलते हैं, जिनका काम रैक पिकिंग का ही है। तो यहाँ पर भी वही बात हो रही कि 1971 में ये सारे के सारे लोग बांग्लादेश से आए थे जो कि आज रैक पिकर की तरह वहाँ पर काम कर रहे हैं और वहीं पर आके बस गए हैं। तो Sahib's family is among them, और जितने सारे लोग आए थे उसमें से साहिब की फैमिली भी थी। सीमापुरी, तो Seemapuri was then a wilderness, it still is, but it is no longer empty. उस समय पर सीमापुरी में कोई रहता नहीं था। उस समय भी उसकी हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हुआ करती थी क्योंकि चारों तरफ कचरा, गंदगी यही हमें देखने को मिलता था और आज भी हालत कुछ बदले नहीं है, आज भी बिल्कुल वैसी ही स्थिति बनी हुई है वहाँ पर।
लेकिन एक छोटा सा डिफरेंस आया है over the past few years कि पहले वहाँ पर लोग नहीं होते थे, लेकिन आज वहाँ पर काफ़ी सारे लोग अपनी झुग्गी झोंपड़ियाँ बनाकर रहते हैं और रैक पिकिंग का काम करते हैं। In structures of mud with roofs of tin and tarpaulin. अब वहाँ पर जो उनके घर हैं वो किस तरीके से स्ट्रक्चर हैं, किस तरीके से बने हुए हैं, वो मड से बने हुए हैं। मड का मतलब होता है जो कीचड़ होता है या फिर जो गीली मिट्टी होती है उसको हम मड बोलते हैं, ठीक है। तो कच्चे मकान हैं वहाँ पर, जो झुग्गी झोंपड़ी हैं, रूप्स ऑफ टिन, टिन की जो चादर होती हैं छोटे-छोटे झुग्गी झोंपड़ियों की छतों पर डली हुई रहती हैं ताकि वो बारिश से अपने आप को प्रोटेक्ट कर पाएँ। और तारपुलिन, तारपुलिन मतलब जिसको हम बोलते हैं कि प्लास्टिक की शेड्स होती हैं जिसको हम तिरपाल बोलते हैं, तो इनसे और ये जो टीन शेड्स होती हैं इनसे वो अपने घर की छत बनाते हैं। और इनके जो मकान हैं, एक्चुअल में मकान हम नहीं बोल सकते, इनकी जो झोपड़ियाँ हैं कच्ची हैं और बहुत ज़्यादा अच्छे से बनी हुई नहीं है। डिवॉइड ऑफ सीवेज, ड्रेनेज और running water live ten thousand rag pickers. अब वहाँ पर हम देखते हैं कि जो एटमॉस्फेयर है वो काफ़ी ज़्यादा बदबूदार है। वहाँ पर जो सीवेज है उसका प्रॉपर अरेंजमेंट नहीं है, जो नालियों का पानी है वो सड़कों के ऊपर बहता हुआ हमें दिखाई देता है और वहाँ पर बहुत अच्छे कोई सड़कें भी नहीं हैं, कच्चे रास्ते हैं जिनके ऊपर नालियों का पानी हमें दिखाई देता है। तो ड्रेनेज की कोई भी प्रॉपर वहाँ पर अरेंजमेंट नहीं है, जिसकी वजह से वहाँ पर गंदगी काफ़ी है। और इसी गंदगी में दस हज़ार रैक पिकर्स, मतलब दस हज़ार कचरा बीनने वाले लोग वहाँ पर विद फैमिली रहते हैं। They have lived here for more than thirty years without an identity. अब जितने भी रैक पिकर्स यहाँ पर रह रहे हैं वो बिना आइडेंटिटी के पिछले तीस सालों से यहाँ पर रह रहे हैं। तो without permits but with ration card that they get their names on voter list and enable them to buy grain. अब इनके पास में अपनी खुद की कोई आइडेंटिटी नहीं है। आइडेंटिटी के नाम पर केवल इनके पास में राशन कार्ड्स हैं, जिससे इनको खाने के लिए खाना मिलता है। और इनको राशन कार्ड इसीलिए पॉलिटिशियंस ने इशू किए हैं क्योंकि पॉलिटिशियन को बदले में इनसे वोट्स मिलते हैं, इस वजह से इनको राशन कार्ड इशू किए गए हैं। आगे देखते हैं, food is more important for survival than an identity. अब यहाँ पर वो ये बोलते हैं कि उनके लिए सर्वाइव करने के लिए आइडेंटिटी से ज़्यादा ज़रूरी है खाना। If at the end of the day we can feed our families and go to bed without an aching stomach, we would rather live here than in the field that give us no grain.
तो अब इधर ये जो रैक पिकर्स हैं, ये जो लोग यहाँ पर रहते हैं, वो ये बोलते हैं कि at the end of the day अगर हम अपनी फैमिली के लिए खाना अरेंज कर पाएँ, उनको खाना ऑफ़र कर पाएँ, हमारे पास में दो वक्त का खाना हो और हम भूखे पेट ना सोएँ, ये हमारे लिए सब कुछ है। और इसी वजह से वो यहाँ पर रह रहे हैं। उनका ये मानना है कि वो ढाका बांग्लादेश को छोड़कर इस वजह से यहाँ पर आए थे कि ऐसी ज़मीन से, ऐसे घर से कोई फ़ायदा नहीं है जो उनको खाना ना दे पाए। तो वो खाने की खोज में यहाँ पर आकर बस गए हैं। एटलीस्ट उन्हें यहाँ पर एक वक्त का खाना तो मिल ही जाता है और ये उनके लिए बहुत बड़ी बात है। Say a group of women in tattered saris. When I asked them why they left the beautiful land of green fields and rivers. अब ये सब कुछ ऑथर को वहाँ पर रहने वाली औरतें बता रही हैं कि उनको अपने घर को छोड़कर इस वजह से आना पड़ा क्योंकि उनके पास में खाने के लिए खाना नहीं था। तो ऐसा घर और ऐसी ज़मीन से कोई ज़्यादा मतलब नहीं है जो कि उन्हें खाने के लिए खाना ना दें। तो इस वजह से वो उस जगह को छोड़कर यहाँ पर आ गए। तो ये सारी के सारी औरतें ऑथर को उनका, उनकी लाइफ के बारे में शेयर कर रही हैं। और यहाँ पर एक वर्ड हमें देखने को मिलता है टैटर्ड साड़ीज़। और जितनी भी वो औरतें हैं उनकी जो साड़ी है वो जगह जगह से फटी हुई है, मतलब उनके पास में इतने पैसे नहीं हैं कि वो एक साड़ी भी ख़रीद पाएँ। तो ऐसी स्थिति उनकी है, बस उनके पास में खाने के लिए एक वक्त का खाना है, जबकि उनके पास में बहुत कुछ सारी फैसिलिटीज़ नहीं है। तो ये सब कुछ उन्होंने ऑथर को बताया। जब ऑथर ने उनसे पूछा कि वो इतनी हरी भरी फील्ड और इतने अच्छे मकानों को छोड़कर क्यों आ गए, तो इन रिटर्न यही सब कुछ उन्होंने बताया कि वो खाने की तलाश में यहाँ पर आए थे क्योंकि उनके जो मकान और ज़मीन थी वो उन्हें खाना प्रोवाइड नहीं कर पा रहे थे, इस वजह से वो यहाँ पर आए। तो wherever they find food they pitch their tents and they become and that become transit home. तो वो आगे बताती हैं कि वो जगह जगह घूमते हैं जहाँ पर उन्हें खाना मिलता है, वो वहीं पर अपने टेंट्स लगा लेते हैं और वहीं पर अपने आशियाने या फिर बोलें कि वहीं पर अपने टेंट के छोटे-छोटे घर बनाकर रहने लगते हैं जहाँ पर इन लोगों को खाना मिलता है। Children grow up in them becoming partners in survival. अब मतलब क्या है कि जो बच्चे होते हैं जब वो थोड़े-थोड़े बड़े होने लगते हैं तो वो उनके साथ में मिलकर ही वो रैक पिकिंग का काम उनके साथ में करने लगते हैं। तो हम ऐसा भी मान सकते हैं और ऐसा बोल सकते हैं कि ये जो रैक पिकिंग का काम है वो जनरेशन्स से वो करते हुए आ रहे हैं, माँ बाप के साथ साथ में उनके बच्चे भी इसी काम को करते हुए आ रहे हैं। And survival in Seemapuri means rag picking.
क्योंकि सीमापुरी में सर्वाइव करना मतलब रैक पिकिंग करना, तो यही एक काम है जो कि उनका एक बेसिक वर्क है जिसको हर कोई वहाँ पर करता है। Through the years it has acquired the proportion of a fine art, garbage to them is gold. तो यहाँ पर ऑथर हमें बताती हैं कि सालों से जो गार्बेज है इन लोगों के लिए एक गोल्ड की तरह है और कचरे के ढेर में से बहुत ही वैल्यूएबल, बहुत ही प्रीशियस चीज़ों को निकाल लेना, इसमें जो कला की ज़रूरत है वो कला इन लोगों के पास में बहुत अच्छे से इनके अंदर कोट कोट के भरी हुई है। It is their daily bread, a roof over their heads, even if it is a leaking roof, but for a child it is even more. तो इन लोगों के लिए रैक पिकिंग, कचरा बीनना इनकी रोजी रोटी है और, और सबसे बड़ी बात कि इनके बच्चों के सर के ऊपर छत का होना ये काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है इनके लिए। भले ही वो छत लीक करती हो, बारिश का पानी उसमें से रिसता हो, लेकिन छत का होना that is important to them, उनके लिए इतना ही काफ़ी है, ऐसा वो सोचते हैं। तो अब यहाँ पर स्टोरी रिवर्स होती है, जहाँ पर साहिब और राइटर Anees Jung इनका कॉन्वर्सेशन हो रहा है। जब वो साहिब से ये पूछ रही हैं कि तुम कचरा क्यों बीनते हो, तो जैसा कि हम देख सकते हैं ये स्टेटमेंट कोटेड है, I sometime find a rupees even a ten rupees note, Sahib says. तो साहिब उनको बताता है कि कभी कभार मुझे कचरे के ढेर में एक रुपया मिलता है और कभी कभार दस रुपये का नोट भी उसे मिलता है। तो साहिब ने बहुत ही प्राउडली ऑथर से कहा, हिज आईज लाइटिंग अप। और जब वो ये सब कुछ बता रहा था तो वो काफ़ी एक्साइटेड था, काफ़ी थ्रिलिंग फील कर रहा था, जैसे कि ये उसके लिए काफ़ी बड़ा अचीवमेंट हो। When you can find a silver coin in a heap of garbage. अब हीप ऑफ गार्बेज ये वर्ड हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है, तो कचरे का ढेर, इसको हम बोलते हैं हीप ऑफ गार्बेज। तो ऑथर साहिब को बोलती हैं कि अगर कचरे के ढेर में तुम्हें चांदी का सिक्का भी मिल जाए, सिल्वर कॉइन भी मिल जाए, then also you don't stop scoundrelling, तो भी तुम अपने आप को नहीं रोकोगे और कचरे में कुछ ना कुछ तो ढूंढते ही रहोगे, क्योंकि एक सिल्वर कॉइन उसे सेटिस्फाई नहीं करेगा। Because for there is hope of finding more, क्योंकि कचरे के ढेर में साहिब को बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, इसकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा है और साहिब को भी ऐसा ही लगता है। It seems that for children garbage has a meaning different from what it means to their parents. अब वो बोलती हैं कि बच्चों के लिए जो गार्बेज है, जो कचरा है, वो उसका मीनिंग बिल्कुल ही अलग है उस मीनिंग से जो कि उनके पेरेंट्स के लिए। अब बच्चों के लिए और पेरेंट्स के लिए वो कचरे का मीनिंग अलग क्यों है, ये हमें ऑथर आगे बताती हैं। For the children it is wrapped in wonder. जैसे कि हम यहाँ पर एक वर्ड देख सकते हैं, रैप्ड का मतलब होता है लिपटा हुआ।
For the elders it is a means of survival. अब बच्चों के लिए जो कचरा है एक बहुत ही अद्भुत चीज़ है, जहाँ से उनको काफ़ी सारी वंडरफुल अविश्वसनीय चीज़ें मिलती हैं, अच्छे अच्छे खिलौने मिलते हैं, पैसे मिलते हैं। तो बच्चों के लिए काफ़ी वंडरफुल एक्सपीरियंस होता है जब वो कचरे को बीनते हैं। लेकिन माँ बाप के लिए, पेरेंट्स के लिए ये केवल उनके सर्वाइवल का एक ज़रिया है। वो जब रैग पिकिंग करते हैं तो उन, उनको एक वक्त का खाना मिलता है। आगे बढ़ते हैं। यहाँ ऑथर हमें उनका एक और एक्सपीरियंस जो कि साहिब के साथ में हुआ उसे शेयर करती हैं। चलो देखते हैं क्या है वो। One winter morning I see Sahib standing by the fenced gate of the neighbourhood club. अब ऑथर के घर के पास में ही एक क्लब था, उस पर तार फेंसिंग थी, जहाँ पर उन्होंने साहिब को खड़े हुए एक सुबह सर्दियों में देखा। अब साहिब वहाँ पर क्या कर रहा था? He was watching two young man dressed in a white playing tennis. तो अब वहाँ पर जो साहिब फेंस गेट के बाहर खड़ा हुआ दो, दो लोगों को देख रहा था जो कि टेनिस खेल रहे थे। I like the game, he hums, content to watch it standing behind the fence. तो अब जैसे ही उन्होंने साहिब से पूछा कि वो यहाँ पर क्या कर रहा है, तो साहिब ने उनको बताया कि उसे ये टेनिस का गेम बहुत ज़्यादा पसंद है और उसको फेंस के बाहर इस गेम को जो लोग खेलते हैं ये सब कुछ देखना बहुत अच्छा लगता है। I go inside when no one is around, he admits. तो अब साहिब उनको बताता है कि जब कोई भी यहाँ पर नहीं होता तो वो इस फेंस गेट से होकर अंदर जाता है। अब ऐसा कैसे होता है? The gate keeper lets me use the swing. अब वहाँ पर क्लब के अंदर एक झूला है, तो जो गेट कीपर है उसको अंदर आने देता है और वहाँ पर जो झूला है उसे वो झूले को झूलने देता है। तो Sahib too is wearing tennis shoes that look strange over his discoloured shirt and shorts. अब वो देखती हैं कि जो साहिब है उसके पाँव में भी जूते हैं और वो उसके कपड़ों से मैच नहीं हो रहे हैं। एक तरफ उसके कपड़े हैं जो कि कटे फटे हैं, ज़्यादा अच्छी कंडीशन नहीं है उनकी, और दूसरी तरफ वो देखती हैं कि थोड़े से अच्छी कंडीशन में वो जूते जो वो पहने हुए हैं वो दिखाई देते हैं। तो वो साहिब को जूतों में देखकर सरप्राइज़ होती हैं। फिर वो साहिब से पूछती हैं कि उसके पास में ये जूते कैसे आए, तो साहिब उन्हें बताता है someone gave them to me. तो साहिब ने उनको बोला कि ये किसी ने दिए हैं मुझे। He says in the manner of an explanation. उसने एक्सप्लेनेशन देते हुए कहा कि ये जो जूते हैं किसी ने मुझे दिए हैं। The fact that they are discarded shoes of some rich boy. अब वो जो जूते थे, एक अमीर बच्चा था, उसके रिजेक्ट किए हुए जूते थे जिसको कचरे में फेंका जाने वाला था, तो वही जूते साहिब को दे दिए और साहिब ने उन जूतों को लेकर उनको पहन लिया। Who perhaps refused to wear them because of a hole in one of them. तो साहिब ने एक्सप्लेनेशन दिया कि उन जूतों में से एक जूते में एक थोड़ा सा होल था और शायद इस वजह से ही वो जो बच्चा था जो काफ़ी अमीर था उसने उन जूतों को पहनने से मना कर दिया होगा, इसीलिए उन्होंने ये जूते साहिब को दे दिए।
Does not bother them. अब साहिब को इससे कोई परेशानी नहीं है क्योंकि साहिब के पास में पहले से ही जूते नहीं थे, तो होल उसे ज़्यादा परेशान नहीं करेगा। For one who has walked barefoot, even shoes with a hole is a dream come true. तो यहाँ पर ये बात बोली गई है कि कोई भी ऐसा इंसान जिसने कभी ज़िंदगी में जूते नहीं पहने और हमेशा से ही वो बिना जूतों के या फिर बिना स्लीपर्स के, बिना चप्पलों के रहा है, तो उसके लिए ऐसे जूते मिल जाना जिसमें भले से ही होल हो, इससे कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। ये साहेब के सपने के सच होने जैसा ही एक्सपीरियंस था मानो। But the game he is watching so intently is out of his reach. उसे जूते तो मिल गए, वो टेनिस के जूते थे, उसे वो तो मिल गए, लेकिन ये जो गेम वो देखता है ये उसकी पहुंच से काफ़ी ज़्यादा बाहर है, क्योंकि उसके पास में इतना पैसा नहीं है जिसे देखकर वो ये गेम को खेल पाए और उसे एंजॉय कर पाए। ये गेम उसकी पहुंच से बाहर है। आगे बढ़ते हैं। This morning Sahib is on his way to the milk booth. अब फिर से कुछ दिनों बाद ऑथर को साहिब सुबह सुबह मिलता है और वो जब उससे मिलती हैं तो साहिब एक मिल्क बूथ था वहाँ पर जा रहा था। In his hand is a steel canister, और उसके हाथों में स्टील के कनिस्टर हैं, मतलब स्टील के डिब्बे हैं जिसमें दूध को रखा जाता है। तो अब ऑथर ने उससे पूछा कि वो कहाँ जा रहा है और ये स्टील के कनिस्टर उसके हाथों में कैसे आए, तो उसने उन्हें बताया, I now work in a tea stall down the distance. अब क्योंकि जिस रास्ते पर वो खड़े हुए थे वो काफ़ी ऊंचा रास्ता था और वो नीचे की तरफ उनको इशारा करते हुए बताता है कि वो अब एक टी स्टॉल पर काम करता है जो कि थोड़ा सा दूरी पर ही नीचे उतरकर सड़क के किनारे पर सिचुएटेड है। और फिर वो आगे बताता है that I am paid eight hundred rupees and all my meals. वो कहता है कि इस काम को करने के बदले में उसे आठ सौ रुपये मिलते हैं और खाना भी मिलता है। तो इस पर जो ऑथर हैं वो उससे एक क्वेश्चन पूछती हैं, does he like the job. तो जैसे ही उन्होंने उससे ये क्वेश्चन किया कि क्या वो काम जो वो कर रहा है, क्या उसे उस काम को करना अच्छा लगता है, तो his face I see has lost the carefree look. और ये सुनकर जो साहिब था वो उदास हो गया और उसका चेहरा लटक गया। The steel canister seems heavier than the plastic bag he would carry so lightly over his shoulders. तो यहाँ पर ऑथर ने वास्तव में ये फील किया कि साहिब को काम मिल गया, उसे आठ सौ रुपये भी मिल रहे हैं, उसे भरपेट खाना भी मिल रहा है, लेकिन ये जो काम है इसे करना उसे अच्छा नहीं लग रहा, मजबूरी की वजह से इस काम को वो कर रहा है और जिसकी वजह से उसकी जो फ्रीडम है वो छिन चुकी है। ऐसा लगता है जैसे कि ये स्टील के कनिस्टर हैं, ये ज़्यादा हैवी हैं उस प्लास्टिक के बैग से जिसे वो कैरी कर कर हर जगह कचरा बीनते हुए घूमता था।
अब ऐसा क्यों था? The bag was his, the canister belongs to the man who owns the tea shop. क्योंकि वो जो बैग था वो उसका खुद का बैग था, भले से ही उसमें कितना भी वज़न हो, लेकिन वो उसे बहुत ही खुशी के साथ में कैरी किया करता था। लेकिन ये जो स्टील के कनिस्टर हैं वो जो वास्तव में उतने ज़्यादा हैवी नहीं हैं, लेकिन इसे वो ज़्यादा हैवी लग रहे हैं क्योंकि ये स्टील के कनिस्टर उसके खुद के नहीं हैं। ये जो कनिस्टर हैं वो उसके मालिक के, जिसकी वो टी शॉप है जहाँ पर साहिब काम करता है, ये उसके हैं। तो Sahib is no longer his own master. तो यहाँ वो बताती हैं कि साहिब अब अपनी मर्जी का मालिक नहीं रहा, अब उसके पास में वो आज़ादी नहीं है जिसे वो पहले एंजॉय किया करता था। So friends, this is it in this story. Hope कि ये स्टोरी आपको अच्छे से समझ आई होगी। तो अगर ये वीडियो और स्टोरी का एक्सप्लेनेशन आपको पसंद आया तो काइंडली लाइक द वीडियो और आपके जो भी सजेशंस हैं प्लीज़ कमेंट मी जहाँ कुछ इम्प्रूव हो सकता है। So thanks for watching this video. I'll see you later. Till then, very goodbye to all of you.